Good morning India, welcome to Caution Study. तो जैसा कि मित्रों, हम ITI ELECTRICIAN से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये क्वेश्चन UPPCL, DMRC आदि विभिन्न ITI संबंधित जितने भी एग्जाम हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है, वैद्युत कार्य किस प्रकार के व्यक्तियों को सौंपना चाहिए? तो मित्रों यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा, वैद्युत कार्य लाइसेंसधारी ठेकेदार व्यक्ति को सौंपना चाहिए। हम क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो हमारा कह रहा है, प्रयोगशाला में वैद्युत कार्य करते समय सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो मित्रों हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा कि प्रयोगशाला में वैद्युत कार्य करते समय सर्वप्रथम मेन स्विच को बंद कर देना चाहिए। हम क्वेश्चन नंबर तीन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा कह रहा है, वैद्युत कार्य के द्वारा कितने सुरक्षा चिन्हों का अनुपालन करना चाहिए? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा मित्रों, वो चार आंसर हो जाएगा। वैद्युत कार्य के लिए चार सुरक्षा चिन्हों का अनुपालन करना चाहिए। पहला है सूचनात्मक चिन्ह, दूसरा है निषेधात्मक चिन्ह, तीसरा है सके सचेतक चिन्ह और चौथा है सकारात्मक चिन्ह। आइए हम क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार हमारा क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर चार हमारा कह रहा है, किस चिन्ह से आगंतुक खतरों के द्वारा जानकारी प्रदान करते हैं? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा, सचेतक चिन्ह के द्वारा आगंतुक खतरों की जानकारी प्रदान करते हैं। आइए मित्रों क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच हमारा क्या कह रहा है? किसी कार्य को ना करने का संकेत देने वाला चिन्ह कौन सा है? तो जैसा कि मित्रों ये हर प्रयोगशाला में लिख निषेधात्मक चिन्ह का सिंबल बना होता है और यहाँ पर हम निषेधात्मक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। एक यह चिन्ह किसी कार्य को ना करने को दर्शाता है, अर्थात मना करता है। हम क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। मानव शरीर को कितने वोल्ट से अधिक वोल्ट आने पर झटका लगता है? तो जैसा कि मित्रों यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा कि मानव शरीर को 90 वोल्ट से अधिक वोल्ट आने पर झटका लगता है। हम क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है, वैद्युतिक प्रयोगशाला में हेलमेट, चश्मा, हाथ दस्ताने आदि पहनने के लिए किस चिन्ह को प्रदर्शित करता किया जाता है? तो मित्रों हमारा क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए। वैद्युत प्रयोगशाला में हेलमेट, चश्मा, हाथ दस्ताने आदि पहनने के लिए किस चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है? तो मित्रों जो हमारा सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सकारात्मक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। हम क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है, प्रयोगशाला में धूम्रपान न करने का संकेत कौन सा है? तो मित्रों, जैसा कि प्रयोगशाला में धूम्रपान न करने का संकेत नकारात्मक चिन्ह होता है। हम क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है, विद्युत धारा की चाल कितनी होती है? तो विद्युत धारा की चाल मित्रों कितनी होती है? तीन गुणे दस घाते आठ मीटर पर सेकंड होती है। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि वैद्युत संपर्क में आए व्यक्ति को हॉस्पिटल ले जाने से पहले कौन सी क्रिया की जाती है? तो मित्रों, जो विद्युत संपर्क में आने से जो व्यक्ति होता है उसको हॉस्पिटल ले जाने से पहले उसका हम प्राथमिक उपचार करते हैं। उसका क्या करते हैं? प्राथमिक उपचार करते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है, प्राथमिक उपचार की वह विधि कौन सी है जिसमें पीड़ित को पीठ के बल लिटाया जाता है? तो मित्रों, हमारा यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? सेलेवेस्टर विधि हो जाएगा कि प्राथमिक उपचार की वह विधि कौन सी है जिसमें पीड़ित को पीठ के बल लिटाया जाता है? तो मित्रों, यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिल्वेस्टर विधि। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है, वह विधि कौन सी है जिसमें व्यक्ति को पेट के बल लिटाया जाता है? तो पेट के बल मित्रों लिटाने वाले को हम सैफर विधि कहते हैं। कौन सी विधि कहते हैं? तो सैफर विधि कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है, सूत, रेशम, कपड़ा, जूट आदि में लगी आग किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो ये मित्रों श्रेणी ए के अंतर्गत आता है। हम क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। पेट्रोल, डीजल आदि से लगी आग किस श्रेणी की आग है? पेट्रोल, डीजल आदि में लगी आग ये श्रेणी बी के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं मित्रों? श्रेणी बी के अंतर्गत आते हैं। एलपीजी गैस व अन्य पदार्थों से लगी आग किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? तो जैसा कि मित्रों, गैसों से लगी आग को हम श्रेणी सी के अंतर्गत रखते हैं। और क्वेश्चन अगला है, वैद्युत सर्किट तारों आदि से लगी आग किस श्रेणी की आग है? तो जैसा कि यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा वो श्रेणी डी की आग कहलाती है। किसकी आग कहलाती है मित्रों? तो श्रेणी डी की आग कहलाती है। क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारा क्या कह रहा है? ए व बी श्रेणी की आग को बुझाने के लिए कौन सी अग्निशामक यंत्र कार्य में लिए जाते हैं? तो ए व बी अगर श्रेणी की आग को बुझाना होता है मित्रों, तो उसके लिए हम जलयुक्त व झागयुक्त यंत्र का प्रयोग करते हैं। हम क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखते हैं। तो मित्रों, अगर इस प्रकार का वीडियो आपको आगे भी चाहिए तो हमारे इस चैनल को शेयर, सब्सक्राइब तथा लाइक ज़रूर करें।
आइए हम क्वेश्चन नंबर अट्ठारह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या कह रहा है? गैसीय पदार्थ में लगी आग को किस अग्निशामक यंत्र से बुझाया जाता है? तो किस यंत्र से बुझाया जाता है मित्रों? तो वह शुष्क चूर्ण वाले यंत्र से बुझाया जाता है। तो मित्रों, हम इस वीडियो में टोटल 18 क्वेश्चन लेकर के आए थे। इस प्रकार का क्वेश्चन वीडियो पाने के लिए हमारे इस चैनल को शेयर, सब्सक्राइब तथा लाइक ज़रूर करें। अब पुनः अगले वीडियो में आपसे पुनः मुलाकात करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।